जैसे मैंने आपको ललित अमरूद दिखाया था, इसी प्रकार आज मैं आपको दिखा रहा हूँ Taiwan Pink और थाई पिंक। Taiwan Pink ये जो पौधा है मेरे पास में, ये क्लोन का है और कुछ पौधे मेरे पास ग्राफ्टेड पौधे हैं। ग्राफ्टेड पौधा थोड़ा देर से चलता है, लेकिन फल अधिक आता है, पौधा मजबूत होता है, इसलिए मैं ग्राफ्टेड पौधे को अधिक पसंद करता हूँ। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि Taiwan Pink और थाई पिंक के अमरूद में क्या साथियों, ये देखिए, ये इस पर दो अमरूद लगे हुए हैं।
किसान क्या फ़र्क होता है?
इस समय फसल ख़त्म हो चुकी है और इसको देखिए, लगभग ये गोलाकार अमरूद होता है। कुछ अमरूद इसके शुरू शुरू में बल्ब के आकार के होते हैं, वो जब तक पौधा डेढ़ साल का होता है तब तक आते हैं और वो नीचे की तरफ मिलेंगे आपको सर। ये कहा जाता है कि जब तक पौधा आपका दो वर्ष का नहीं होता तब तक आपके फल का साइज बदलता रहता है। मैं आपको वो बल्ब वाला भी अमरूद दिखाऊंगा और मैंने कुछ पहले वाली वीडियो में भी दिखाए होंगे। और ये देखिए, ये मेरा अमरूद है। इस पर देखिए कि ये कुछ दाग आ जाते हैं। सर्दियों में ये जो दाग आते हैं ये कई कारण से आते हैं। पत्ती के एक दूसरे से रगड़ खाने के कारण आते हैं या इसमें माइट्स की प्रॉब्लम आ जाती है। इन दागों से हम कैसे सुरक्षा करें, तो आपको इस पर फोम नेट और एंटी फोग पन्नी लगानी होगी। किसान साथियों, मैंने इस वर्ष इन कुछ फलों पर साधारण सी एक किलो की पन्नी लगाई कर देखा है और उसका ये परिणाम पाया है कि वो अमरूद ज़्यादा सुंदर होते हैं, उन्हें पक्षी भी नहीं खाते हैं और उनका फल भी बड़ा होता है। आइए मैं आपको पहले Taiwan Pink का अमरूद एक पन्नी में बांधा हुआ था और मैं इसको खोलता हूँ, इस अमरूद को। अब फसल ख़त्म हो चुकी है। मैंने कुछ अमरूद सिर्फ इसलिए रोके हुए हैं कि जो किसान भाई पौध लेने आते हैं मेरे पास में, उनको मैं <clears throat> ये अमरूद दिखाता हूँ। ये देखिए, इस अमरूद का कितना सुंदर हो गया। ये देखिए, बिल्कुल गोल होगा और ये जो है ना हल्का पीलापन भी ले जाएगा अमरूद। <clears throat> जब ये पक जाता है तो ये हल्का पीलापन ले जाता है। अब हम इस अमरूद को काट कर देखते हैं। देखिए, मैं काटूंगा इसको और मैं पूरा अंदर से दिखाऊंगा इसको। किसान साथियों, हमें इसमें फोम नेट और एंटी फोग पन्नी जब बांधनी चाहिए जब आपका अमरूद लगभग 50 ग्राम का हो। मैंने ये बाद में बांधा था और ये निशान इस पर तब तक आ चुके थे, लेकिन फल देखिए कितना सुंदर बन गया। <clears throat> ये देखिए, ये इस तरह से गुलाबी होगा अंदर से, और अगर मैं इसको काट दूंगा तो ये देखिए, ललित की अपेक्षा ये एक हल्का सा तरबूज, जैसे तरबूज होता है ना, तो तरबूज में जो एक बहुत गहरा लाल रंग होता है उससे कम हल्का रंग होता है और इसमें बीज उसकी अपेक्षा कम होते हैं। ये देखिए, मैं खा कर दिखाता हूँ। इसका स्वाद भी अमरूद और थोड़ा सा खरबूजे की तरह का होता है, प्योर अमरूद नहीं होता। मेरा उद्देश्य आज आपको ये बताना है कि अगर आप Taiwan Pink की खेती कर रहे हैं तो इसमें फोम नेट और एंटी फोग पन्नी लगाइए, आपके फल पर निशान भी नहीं आएंगे, फल मक्खी से सुरक्षित होंगे और फल सुंदर होंगे और आपको भाव भी अधिक मिलेगा। आपको जितने भी फल, इस पर बहुत फल आते हैं, तो कहीं भी दो फल मत रखिए, एक फल से चयन कीजिए एक जगह पर और कोशिश करिए वो फल नीचे की तरफ को हो और उस पर एंटी फोग पन्नी भी लगाइए और फोम नेट भी लगाइए। आइए मैं अब आपको एक अमरूद दिखाता हूं जिस पर मैंने पन्नी नहीं बांधी और वो पन्नी नहीं बांधते तो ये देखिए, ये एक तो ये जो फल है इस पर ये मैंने पहले भी अपनी वीडियो में बताया था, ये माइट्स की समस्या आई थी इसमें और ये इस बात का सूचक है कि इस पौधे की उम्र कम है, किसी कारण से ये ज़्यादा नहीं बढ़ पाया। इन पौधों में नीमाटोड आ गया था और इस पौधे में अधिक नीमाटोड था, इसलिए ये अधिक नहीं बढ़ पाया। और देखिए जब हम इसको काटते हैं इस तरह से तो इसमें ये थोड़ा फट गया है, जो इस बात का सूचक है कि अमरूद में कैल्शियम और बोरोन की कमी है। और ये इस बात का सूचक है कि अभी पौधा इतना परिपक्व नहीं हुआ है कि वो इतने बड़े फल को सह सके और फल का आकार आपका बल्ब की तरह का हो गया। लेकिन अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, अंदर से भी देखिए, ये हल्का हल्का सा <clears throat> वजन कम है इसमें, तो इसमें और इसमें देखिए ये ज़्यादा ठोस है और ये थोड़ा सा कम ठोस है अमरूद इसमें। अगर इस पर पन्नी बांध दी गई होती तो ये अमरूद भी बहुत ये एक और फल देखिए, देखिए ये पूरे का पूरा फल इसे जानवर खा गए हैं। <clears throat> मैंने कुछ अमरूद रोक लिए थे कि किसान आते रहते हैं उनको दिखाता रहता हूँ। देखिए हम इसको, अगर हम इस पर पन्नी बांध देंगे तो ये बिल्कुल पीला हो जाएगा, ये पीला हो जाएगा। और अंदर से मैं काट कर दिखाता हूँ आपको इसे, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, अंदर से कलर वही है, फ़र्क इतना है कि जिस पर हमने फोम नेट बांधा था वो ज़्यादा अच्छी तरह पका है और अधिक भाग में इसके गुलाबीपन लिए हुए है, जबकि इसमें कम है। अमरूद बढ़ गया लेकिन इसका थोड़ा कच्चा है। अगर स्वादिष्ट अमरूद चाहते हैं तो आपको फोम नेट बांधना पड़ेगा। आइए अब मैं आपको थाई पिंक पर ले चलता हूँ। ये मेरा Taiwan पिंक ग्राफ्टेड पौधा है और अब आइए मैं इसकी पन्नी खोलता हूँ और आपको यहाँ एक चीज़ मज़ेदार दिखाता हूँ। ये देखिए अमरूद, आप देखिए ये अमरूद पन्नी बांधने से इसमें कम फटा है, बहुत देर हो गई, ये पक गया था, लेकिन अगर आप पन्नी नहीं बांधेंगे तो ये देखिए नीचे से कितना, ये अमरूद इसकी अपेक्षा छोटा है और ये देखिए ये फट गया। ये देखिए <clears throat> ये जानवरों ने खा लिया और इस पर बहुत अधिक फ्रूटिंग आती है। ये देखिए कितनी फ्रूटिंग है। इस पर मैं अभी पन्नी बांध दूंगा और इनको ठीक रखूंगा। <clears throat> ये हुआ इसका। कुछ पौधे मेरे पास ये हैं, ये थाई पिंक का पौधा है। किसी ने मुझे, उसे भी ये पता नहीं था, मलिहाबाद से मंगाए थे सौ पेड़। इसमें तीन तरह के पेड़ निकले, लेकिन इस वैरायटी पर बहुत अधिक फ्रूटिंग आती है। <clears throat> मैं आपके सामने खोलता हूं और इन दोनों में आपको अंतर दिखाता हूं। इसके मैं इस बार लगभग 500 पेड़ अपने यहाँ बनवाऊंगा। <clears throat> इस अमरूद का स्वाद देखिए, पन्नी बांध दी गई और हल्का सा फटा है ये यहाँ से, और मैं आपको दिखाता हूँ कितना सुंदर अमरूद है। उसकी अपेक्षा ज़्यादा साफ है। ये देखिए, ये देखिए कम, इसमें अगर आप देखेंगे <clears throat> तो ये हल्का सा यहाँ से थोड़ा कम होगा और इसका स्वाद बिल्कुल अलग है उससे। हल्कापन लिए हुए है और ये गोल होता है बिल्कुल। अगर आप देखेंगे ये गोल होगा, लेकिन फटता ये भी है अंदर से। अगर आप इसको पन्नी बांध देंगे, ये देखिए इस पर माइट्स की प्रॉब्लम आ गई, अमरूद बड़ा होगा ये देखिए, इसे भी खा लिया। <clears throat> तो ये थाई पिंक का अमरूद है। और देखिए, ये देखिए किस तरह से आता है। <clears throat> ये बिल्कुल अलग अमरूद है उससे, लेकिन इसका मीठापन उससे बहुत अधिक है। ये देखिए, गोल वाला अमरूद है बिल्कुल, और साफ है। <clears throat> अगर आप इसमें, ये मेरे पास कुछ पेड़ हैं जिनकी मैं अब की बार 500 पेड़ बनाने का है निश्चय किया है, और उनमें से दो दो चार चार पाँच पाँच पेड़ मैं सभी किसानों को कहूँगा कि वो भी लगा कर देखें और अंतर देखें। किसान साथियों, आज मैंने आपको थाई पिंक Guava और Taiwan पिंक Guava का बताया। मुझे नहीं पता ये वैरायटी मार्केट में किस नाम से जानी जाती है, लेकिन <clears throat> जब से मैं इसे देख रहा हूँ तो मैंने इसको नाम दिया और जो दूसरे लोगों से बात की तो थाई पिंक के नाम से आता है। ये है या नहीं है ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन बहुत अच्छा अमरूद है, बहुत फ्रूटिंग आती है इस पर, <clears throat> लेकिन थोड़ा इसका प्रबंधन अलग है। जिस प्रकार Taiwan पिंक का है उसी प्रकार इसका प्रबंधन है। इनमें कैल्शियम और बोरोन की बहुत अधिक आवश्यकता होती है, नहीं तो अमरूद फटने लगते हैं। और नवंबर के शुरू में ही आपको माइट्स की प्रॉब्लम इन पर आती है। अगर आप फोम नेट लगाएंगे और एंटी फॉग पन्नी लगाएंगे तो ये समस्या आपको नहीं आएगी। एक और बात, जो लोग ये Taiwan पिंक और थाई पिंक लगाना चाहते हैं वो ये सुनिश्चित कर लेंगे उनके पास ड्रिप है। अगर आप ड्रिप रखेंगे तो आपका पानी का खर्च कम आएगा और जो फर्टिगेशन करेंगे आप, वो फर्टिगेशन भी आपका आसानी से हो जाएगा। क्योंकि इनका एक शेड्यूल होता है, कब कैल्शियम देना है, कब इसमें आपको <clears throat> फर्टिलाइज़र देना है। तो अगर आप ड्रिप से देंगे तो आपकी कम मात्रा में काम होगा और आपके खाद की भी बचत होगी। किसान साथियों, आज मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि थाई पिंक और Taiwan पिंक में क्या अंतर है। पेड़ से अमरूद तोड़कर दिखाए, पत्तों से बहुत कम पता चलता है कि आप इस चीज़ को बता सके। दोनों के पत्ते लगभग बराबर हैं, एक ही तरह के हैं, लेकिन फल अलग-अलग प्रकार के आते हैं और बहुत मुश्किल से ही समझ में आता है। मैंने ये बताने की कोशिश की और मेरा एक उद्देश्य था कि मेरे बाग में इतनी वैरायटी हो कि जब लोग पेड़ खरीदने आए, मैं पहले हर प्रजाति का उनको अमरूद खाकर दिखाऊं कि ये देखिए और लगा हुआ भी अमरूद देखिए, और तब आप पौधे लीजिए। और शायद इस कार्य में मैं सफल भी रहा हूं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में मुझे अवश्य लिखें, और अगर आपको ये पसंद आया है तो अपने साथियों को भी इसको शेयर करें। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।